हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो आज हम डिस्कस करेंगे ट्वेंटी important MCQs discuss करेंगे जो भी अभी अपकमिंग pharmacist एग्ज़ाम्स हैं, ठीक है, तो उन सब के लिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन है find out prodrug from following. Options हैं ऑक्सीफन ब्यूटाजोन, पिरोक्सिकैम, सुलिंडेक या नेप्रोक्सन। ठीक है, तो इनमें से आपको प्रोड्रग फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो प्रोड्रग इनमें से इसका आंसर क्या हो जाएगा? देखिए सुलिंडेक, ऑप्शन सी जो है राइट हो जाएगा। सुलिंडेक जो है ये प्रोड्रग है। ये जो सारी ड्रग्स दे रखी है ये एनसेड्स की ड्रग्स दे रखी है। Non steroidal anti inflammatory drugs जो होती है उनको एनसेड्स ड्रग्स में आती हैं। ठीक है, तो उसमें जो ये ऑक्सीफन ब्यूटाजोन है ये पायराजोलोन डेरिवेटिव होता है। ठीक है, जो एनसेड्स में जो हम पढ़ते हैं पायराजोलोन डेरिवेटिव, उसमें आता है ऑक्सीफन ब्यूटाजोन और फिनाइल ब्यूटाजोन, दो ड्रग्स आती हैं। और ये पिरोक्सिकैम है, ये ऑक्सीकैम डेरिवेटिव होता है। ऑक्सीकैम डेरिवेटिव में भी आता है पिरोक्सिकैम और टिनॉक्सिकैम आता है। तो और इसमें नेप्रोक्सन है, ये प्रोपियोनिक एसिड डेरिवेटिव होता है। प्रोपियोनिक एसिड डेरिवेटिव्स में आते हैं कौन कौन से आते हैं? आइब्यूप्रोफन आता है, फ्लूरबीप्रोफन आता है, कीटोप्रोफन आता है, नेप्रोक्सन आता है। ठीक है, तो इसमें से प्रोड्रग होता है सुलिंडेक। तो एनसेड्स में से एक तो सुलिंडेक है वो प्रोड्रग होता है, और एक होता है नाब्यूमिटोन। तो इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है नाब्यूमिटोन, ये भी क्या होता है? प्रोड्रग होता है। ओके, नेक्स्ट पे चलते हैं। Next question number two question है the free anthraquinones give dash reaction positive. तो फ्री एंथ्राक्विनोन जो होते हैं कौन सी रिएक्शन पॉजिटिव शो करते हैं? ऑप्शन देखिए Borax test, Benedict test, Borntrager test या बारफोर्ड टेस्ट। तो आपको पता है एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड्स जो होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए कौन सा टेस्ट होता है? बोन ट्रैगर टेस्ट होता है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। ओके, एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड्स में आते हैं सेना, अलो, रुबार्ब, कैस्केरा, ये सब आते हैं। तो इनके लिए बोन ट्रैगर टेस्ट होता है। और एक होता है मॉडिफाइड बोन ट्रैगर टेस्ट, वो सी ग्लाइकोसाइड्स के लिए होता है। और इसमें जो बोरेक्स टेस्ट है ये जो है अलो जो होती है, ठीक है, अलो के जो जनरल टेस्ट होते हैं उसमें आता है एक तो ब्रोमीन टेस्ट होता है और एक उसमें ये बोरेक्स टेस्ट भी होता है। इसको शो एंटीटीन रिएक्शन भी बोलते हैं बोरेक्स टेस्ट को। ठीक है, तो अलो के केस में होता है ये। और बेनेडिक्ट टेस्ट इसमें लिखा हुआ है, बेनेडिक्ट टेस्ट और फेलिंग टेस्ट होते हैं। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स में जब हम पढ़ते हैं ना तो बेनेडिक्ट टेस्ट होते हैं, फेलिंग टेस्ट होते हैं, ये रिड्यूसिंग शुगर्स के लिए होते हैं। ओके, बोन ट्रैगर टेस्ट हो ही गया हमारा इसका आंसर। और बारफोर्ड टेस्ट होता है, ये भी कार्बोहाइड्रेट्स से रिलेटेड ही है। तो ये कार्बोहाइड्रेट के जो टेस्ट है उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, ठीक है, आप लोग वो भी देख सकते हैं। और अब आप कमेंट करके मुझे बताना बारफोर्ड टेस्ट किसके लिए होता है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, क्वेश्चन है which of the following type of alkaloids are derived from tryptophan. देखिए जो एल्कलॉइड्स होते हैं उसमें हम पढ़ते हैं ट्रू एल्कलॉइड्स जो होते हैं उसमें क्या होता है, नाइट्रोजन होता है, किसमें, हेटेरोसाइक्लिक रिंग में नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है। और ये जो होते हैं ट्रू एल्कलॉइड्स से डिराइव होते हैं किससे, अमीनो एसिड से डिराइव होते हैं। तो हमारा क्वेश्चन है इसमें कौन सा एल्कलॉइड है जो ट्रिप्टोफन अमीनो एसिड से डिराइव होता है। तो ऑप्शन देखिए ट्रोपेन अल्कलॉइड्स या आइसोक्विनोलिन, इंडोल या फिनाइल इथाइल अमीन। देखिए ओके, तो जो ट्रिप्टोफन अमीनो एसिड से डिराइव होते हैं वो इंडोल अल्कलॉइड होते हैं, ठीक है। इंडोल अल्कलॉइड में हम पढ़ते हैं ना एरगट है, रोवोल्फिया है, नक्सवोमिका है, फाइसोस्टिग्मा है और विनका, ये सब किस में आते हैं, इंडोल अल्कलॉइड्स में आते हैं। इनमें इंडोल रिंग प्रेजेंट होती है। तो इनके लिए जो होता है ये ट्रिप्टोफन अमीनो एसिड से ये डिराइव होते हैं, ओके। और जो ट्रोपेन अल्कलॉइड्स होते हैं ये ऑर्निथिन अमीनो एसिड से डिराइव होते हैं, ठीक है। जो ट्रोपेन अल्कलॉइड्स में जैसे बेलाडोना, धतूरा, स्ट्रामोनियम, हायोसाइमस, डुबोइसिया, कोका, ये सब ड्रग्स हम पढ़ते हैं ट्रोपेन अल्कलॉइड्स में आती हैं। तो ट्रोपेन अल्कलॉइड्स जो है ऑर्निथिन अमीनो एसिड से डिराइव होते हैं। और आइसोक्विनोलिन अल्कलॉइड्स जैसे इसमें ओपियम आता है, क्यूरारे, आईपीकैक, बर्बेरीज, हाइड्रेस्टिस आता है, ओके। आइसोक्विनोलिन अल्कलॉइड्स जो होते हैं तो ये टायरोसिन अमीनो एसिड से डिराइव होते हैं। और फिनाइल इथाइल अमीन्स जो होते हैं, ठीक है, ये भी किससे, आइसो उसे टायरोसिन अमीनो एसिड से ही डिराइव होते हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है, क्वेश्चन है which of the following is used as a precursor for the production of corticosteroids in the industry. Options देखिए निकोटीन, ग्लिसराइजिन, डायोसजेनिन या क्विनिन, ठीक है। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के प्रोडक्शन के लिए इंडस्ट्रीज में जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का प्रोडक्शन करते हैं उसके लिए प्रिकर्सर होता है डायोसजेनिन। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। डायोसजेनिन जो होता है ये किसमें, डायोस्कोरिया में प्रेजेंट होता है, ठीक है। डायोस्कोरिया डेल्टोइडिया इसका सोर्स होता है और डायोस्कोरिया सी फैमिली होती है। डायोस्कोरिया जो है सैपोनिन ग्लाइकोसाइड्स में आता है। सैपोनिन ग्लाइकोसाइड्स में, ठीक है, जैसे डायस्कोरिया है, सफ़ेद मुशैली है, स्टावरी है, ठीक है, ब्राह्मी है, जिनसेंग, मोमोडिका, सनेगा, कोएलिया, गोखरू, ये सब ड्रग आती है किसमें, सैपोनिन ग्लाइकोसाइड्स में आती है, ओके। तो इसमें जो है डायस्कोरिया के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, डायोसजेनिन प्रेजेंट होता है। और ये यूज़ होता है किसमें यूज़ करते हैं इसको, as a precursor for the production of corticosteroids in the industry. तो हमारा ऑप्शन आंसर सी बता दिया मैंने। और इसमें जो निकोटिन है ये टोबैको में होता है प्रेजेंट, ग्लिसरहिजीन है, ग्लिसराइजा मतलब लिकोरिस जो होता है उसके अंदर प्रेजेंट होता है। और क्विनीन जो है सिनकोना में प्रेजेंट होता है, क्विनीन और क्विनिडीन होते हैं सिनकोना के अंदर। क्विनीन जो है इसको सेरिब्रल मलेरिया में ड्रग ऑफ चॉइस होता है ये। और सिनकोना जो है ये क्विनोलिन एल्कलॉइड्स में आता है। क्विनोलिन एल्कलॉइड्स में दो ड्रग आती है, सिनकोना कैम्प्टोथिका, ठीक है, सिनकोना का सोर्स है सिनकोना लेडगेरियाना ऑफिसिनैलिस होता है, सिनकोना सक्सीरुब्रा, ये सब इसके सोर्स होते हैं। सिनकोना की फैमिली होती है रुबिएसी, रुबिएसी फैमिली आईपीकैक की भी होती है, तो ये भी याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, क्वेश्चन है cremocarp fruit is characteristic of family. Option है क्रूसीफेरी, कंपोजिटी, सोलेनेसी या अम्बेलीफेरी। तो क्रीमोक्रा क्रीमोकार्प फ्रूट जो होते हैं ये अम्बेलीफेरी फैमिली जो होती है उसकी करेक्टरिस्टिक होते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन डी हमारा राइट हो जाएगा। तो अम्बेलीफेरस फ्रूट में जैसे हम क्या पढ़ते हैं, फैनल पढ़ते हैं ना, ये सब जो फैनल है, जैसे ये इसकी फैमिली अम्बेलीफेरी होती है और ये अम्बेलीफेरस फ्रूट में आता है फैनल। ओके, नेक्स्ट सोलेनेसी फैमिली किस किस की होती है, जो ट्रोपिन अल्कलॉइड्स हम पढ़ते हैं, ठीक है, उनमें बेलाडोना, धतूरा, स्ट्रामोनियम, हायोसाइमस, डुबोसिया, इन सब की फैमिली क्या होती है, सोलेनेसी ही होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स है, opium alkaloids occur in combination with. Option है meconic acid, quinic acid, tropic या लिसर्जिक एसिड। तो ओपियम अल्कलॉइड्स जो होते हैं ये प्रेजेंट होते हैं in combination with meconic acid. Option A हमारा राइट हो जाएगा, इसका क्या आ जाएगा, मिकोनिक एसिड आंसर आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन है, enzyme oxidase is present in, ठीक है, तो इसके ऑप्शंस देखिए, स्टरकुलिया, अकेशिया, ट्रैगोकैंथ या अगार। तो जो ये ऑक्सीडेज एंजाइम है ये अकेशिया में प्रेजेंट होता है, ऑप्शन बी हमारा राइट हो जाएगा। अकेशिया जो है इसको इंडियन गम भी बोलते हैं, ठीक है, और इसका सोर्स होता है अकेशिया अरेबिका लेग्यूमिनोसी फैमिली होती है। तो इसके अंदर ऑक्सीडेज एंजाइम प्रेजेंट होता है। इसके लिए केमिकल टेस्ट भी होता है, जब बेंजीडीन को ऐड करते हैं तो ब्लू कलर आता है अगर ऑक्सीडेज एंजाइम प्रेजेंट होता है तो, ठीक है। इसमें जो और ऑप्शन है उनको देख लीजिए। स्टरकुलिया जो है, स्टरकुलिया को क्या बोलते हैं, स्टरकुलिया जो है इसको इंडियन ट्रगाकैंथ भी बोलते हैं, इसको कराया गम भी बोलते हैं स्टरकुलिया को। और स्टरकुलिया का सोर्स होता है स्टरकुलिया यूरेंस और इसकी फैमिली स्टरकुलिएसी होती है। ओके, ट्रगाकैंथ जो है इसका सोर्स होता है एस्ट्रागेलस गमीफर होता है इसका सोर्स और इसकी फैमिली लेग्यूमिनोसी होती है। ओके, ट्रैगोकैंथ की। और अगार जो है, अगार रेड अलगी से ऑब्टेन होता है, जेलिडियम अमनसी होती है, ग्रेसिलेरिया है, टीरोक्लेडिया होती है, तो ये सब रेड अलगी होती है, इनसे अगार ऑब्टेन होता है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट है। क्वेश्चन है ergot obtained from natural source is dried. Options देखिए, ओवरी, स्क्लेरोटियम, पेरिड्रम या स्क्लेरोटियम। ठीक है, तो यह स्क्लेरेन्काइमा था सेकंड ऑप्शन। तो जो एर्गट होता है ये ऑब्टेन होता है किस, ऑब्टेन फ्रॉम नेचुरल सोर्स, तो ये ड्राइड क्या होता है, स्क्लेरोटियम होता है। जो हम एर्गट का सोर्स पढ़ते हैं उसमें शुरू में ही लिखा हुआ है ergot is a dried sclerotium of fungus Claviceps purpurea. ठीक है, तो इसका हो जाएगा स्क्लेरोटियम होता है। और एर्गट की फैमिली क्या होती है, इसकी फैमिली क्लेविसिपिटेसी भी होती है, ग्रामिनी भी होती है एर्गट की फैमिली। ओके, एर्गट जो है इंडोल अल्कलॉइड्स में हम पढ़ते हैं। ठीक है, एर्गट आता है इसके अंदर। केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स देखिए एर्गट के, एर्गोटामिन होता है, ठीक है, एर्गोटॉक्सिन, एर्गोमिट्रिन भी होता है। एर्गोमिट्रिन जो होता है वाटर सोल्यूबल होता है। और एर्गट के लिए वान अर्क रिएक्शन होती है। ठीक है, वान अर्क टेस्ट होता है एर्गट अल्कलॉइड्स के लिए। वान अर्क टेस्ट में क्या होता है, पैरा डाई मिथाइल अमीनो बेंजल्डिहाइड होता है, पैरा डाई मिथाइल अमीनो बेंजल्डिहाइड होता है। और एर्गट पाउडर जो होता है इस वान अर्क रिएजेंट के साथ ब्लू कलर देते हैं। तो ये थोड़ी सी बातें हैं, आप लोग इसके बारे में एर्गट के बारे में ध्यान रखना। नेक्स्ट है, और जो एर्गट है अल्कलॉइड्स जो होते हैं इनको किसमें, माइग्रेन में यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन है structure of hyoscyamine can be differentiated by the presence of dash in hyoscine. मतलब हायोसिन में क्या प्रेजेंट, मतलब हायोस, हायोसिन और हायोसाइमिन इन दोनों का स्ट्रक्चर में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। तो एक चीज़ है जो हायोसिन के अंदर प्रेजेंट है, हायोसाइमिन में नहीं है, वो बतानी है। ऑप्शन देखिए lactone ring, epoxy ring, carbonyl ring या एस्टर रिंग। तो देखिए इसके लिए हमें थोड़ा सा इसका स्ट्रक्चर देखना पड़ेगा। देखिए जैसे हम ये जो हायोसाइमिन हायोसिन ये ट्रोपेन अल्कलॉइड्स होते हैं, तो ट्रोपेन अल्कलॉइड्स का जब हम स्ट्रक्चर देखते हैं तो इनमें क्या ट्रोपेन रिंग प्रेजेंट होता है, और ट्रोपेन रिंग क्या होता है, ये होता है ट्रोपेन रिंग, मतलब फ्यूज्ड पायरोलिडिन, ये पायरोलिडिन फाइव मेंबर्ड रिंग है और ये सिक्स मेंबर्ड रिंग होती है, कौन सी, पाइपरिडीन। ठीक है, तो इनका फ्यूज़न होता है, ये क्या ट्रोपेन रिंग सिस्टम। तो इसमें क्वेश्चन है, तो हायोसाइमिन का हम स्ट्रक्चर देख रहे थे, तो हायोसाइमिन का स्ट्रक्चर तो ऐसे ही हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें यहाँ पर ये आगे साइड चेन होती है ये, तो अभी ज़्यादा हम हमें इसका स्ट्रक्चर डिस्कस नहीं करना। तो अभी ये हायोसाइमिन का है, और जब हम हायोसिन का देखते हैं तो हायोसिन में देखिए क्या होता है, जैसे ये ट्रोपेन, अभी मैं अच्छे से नहीं बना रही तो ऐसे ही थोड़ा मतलब जल्दी जल्दी में, तो यहाँ पर जो होता है ये इपोक्सी ग्रुप प्रेजेंट होता है, ये स्टार्टिंग में जो ये, ये जो है ना यहाँ पर ये, ये होता है इपोक्सी ग्रुप, किसमें, हायोसिन में प्रेजेंट होता है ये। ओके, तो इसमें आपको यही याद रखना है कि किसमें दोनों जो हायोसाइमिन और हायोसिन डिफर करते हैं, तो यही यहीं पर डिफर करते हैं कि हायोसिन के अंदर ये इपोक्सी ग्रुप प्रेजेंट होता है, हायोसाइमिन में नहीं होता। ओके, तो ये हमारा इसका आंसर क्या हो जाएगा, Epoxy group, option B right हो जाएगा। Question number ten, posology is branch of pharmacology which mainly concerned with. Options are effect of medicine on body, screening and evaluation of medicines, effect of body on medicine या डोजेस ऑफ मेडिसिन। तो पोसोलॉजी किसकी स्टडी होती है? ये होती है doses of medicine, option D हमारा राइट हो जाएगा। ठीक है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। पोसोलॉजी में क्या करते हैं? डोजेस की स्टडी करते हैं। ठीक है, study of doses is known as posology. Study of drug dose, ठीक है, ड्रग की कितनी डोज, मतलब कैसे क्या डोज होती है, तो study of drug dose is known as posology. और इसमें देखिए effect of medicine in body, देखिए जो क्या है मेडिसिन मतलब ड्रग, मतलब ड्रग बॉडी पे क्या इफेक्ट कर रही है। देखिए एक तो हम पढ़ते हैं फार्माको, अभी इसके दूसरे ऑप्शंस डिस्कस कर, देखिए एक तो हम पढ़ते हैं फार्माको डायनामिक पढ़ते हैं, एक पढ़ते हैं फार्माको काइनेटिक पढ़ते हैं। ठीक है, डायनामिक में क्या हो गया, drug does to the body, D से याद रखना, डी से डायनामिक, डी से drug does to the body, जो ड्रग है जो मेडिसिन है वो बॉडी पे क्या इफेक्ट कर रही है, ओके, वो फार्माको डायनामिक में आता है। फार्माकोकाइनेटिक में आता है बॉडी क्या इफेक्ट करती है, body does to the drug, ठीक है, वो होता है फार्माकोकाइनेटिक में। तो फार्माकोकाइनेटिक में हम एडीएमई की स्टडी करते हैं, तो ये भी कई बार क्वेश्चन आता है, pharmacokinetic is the study of ADME, absorption, distribution, metabolism and elimination. तो देखिए जो इसमें है effect of medicine in on body, तो ये क्या आ जाएगा, ये फार्माको डायनामिक में आता है, और effect of body on medicine ये फार्माकोकाइनेटिक में आता है। तो आप लोग ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना, ओके। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन डी हो गया, डोजेज ऑफ मेडिसिन। और हाँ फ्रेंड्स, ये जो यहाँ पर लिंक आपको दिखाई दे रहा है ये मेरी वेबसाइट का लिंक है। जो भी हम लोग यहाँ पर क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं सारे के सारे क्वेश्चंस मैं यहाँ पर विद आंसर वेबसाइट पर पोस्ट करती हूँ, तो आप लोग वेबसाइट से भी इन क्वेश्चंस को पढ़ सकते हैं, ओके। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन है capability of a drug to bind with the receptors is known as. Options देखिए, एफिनिटी, इंट्रिंसिक एक्टिविटी, एगोनिस्ट या एंटागनिस्ट। तो capability of a drug to bind with receptor इसे बोलते हैं एफिनिटी, ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एफिनिटी क्या होती है, मतलब कैपेबिलिटी ऑफ ए ड्रग, मतलब ability of a drug to bind with receptor, इसे बोलते हैं हम एफिनिटी। और जो इंट्रिंसिक एक्टिविटी इसमें दिया हुआ है, इंट्रिंसिक एक्टिविटी होती है एबिलिटी ऑफ ए ड्रग, मतलब ड्रग जो होती है रिसेप्टर से बाइंड होती है, उसके बाद क्या होता है उसमें कंफर्मेशनल चेंजेस प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, इंट्रिंसिक एक्टिविटी जो होती है इसको एफिकेसी भी बोलते हैं। तो इंट्रिंसिक एक्टिविटी जो है, इंट्रिंसिक एक्टिविटी में क्या होता है, इसमें होता है ability of a drug to activate और induce conformational changes in receptor. जो रिसेप्टर होता है उसमें कंफर्मेशनल चेंजेस प्रोड्यूस करती है ड्रग, तो ड्रग की इस एबिलिटी को बोलते हैं इंट्रिंसिक एक्टिविटी। ठीक है, और एबिलिटी का ये एफिनिटी का हमने बता दिया, ability of a drug to bind with the receptor, ये होता है एफिनिटी। अब देखिए, अब जैसे एगोनिस्ट है, एंटागनिस्ट है, देखिए दोनों की एफिनिटी तो होती है, एगोनिस्ट और एंटागोनिस्ट दोनों की एफिनिटी होती है। एफिनिटी तो है कि रिसेप्टर से बाइंड करना, दोनों ही बाइंड होते हैं, तो दोनों की एफिनिटी होती है, बट इंट्रिंसिक एक्टिविटी जो होती है तो एगोनिस्ट की अगर हम देखेंगे तो वन होती है, ठीक है, और जो एंटागोनिस्ट होता है इसकी इंट्रिंसिक एक्टिविटी ज़ीरो होती है। ओके, ये भी ध्यान रखना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्वेश्चन है mechanism of cardiac glycoside is. तो कार्डियक ग्लाइकोसाइड का मैकेनिज्म पूछा है, तो कार्डियक ग्लाइकोसाइड से ऑप्शन देखिए, sodium magnesium ATPase pump inhibitor, sodium potassium ATPase pump inhibitor, sodium potassium ATPase pump inhibitor. अच्छा दोनों एक ही ऑप्शन लिख दिया क्या इसमें, sodium potassium ATPase pump inhibitor या calcium potassium ATPase pump inhibitor, ठीक है। तो ये मैंने सेम सेम इसमें ऑप्शन हो गया, तो ये इसमें अलग था इसमें, ठीक है, ये ऐसे होगा मैग्नीशियम पोटाशियम होगा, ठीक है। तो ये इसका होता है, ये जो आ, ये क्या होते हैं, जो कार्डियक ग्लाइकोसाइड होते हैं, ये सोडियम पोटाशियम एटीपीएस पंप, हाँ इसमें एक में ये हाइड्रोजन पोटाशियम था, सॉरी, ठीक है, इसमें हाँ इसे एक ऑप्शन में ना ये हाइड्रोजन पोटाशियम लिखा हुआ था, यहाँ पे हाइड्रोजन पोटाशियम आ जाएगा, ठीक है। तो ये कार्डियक ग्लाइकोसाइड क्या करते हैं, सोडियम पोटाशियम एटीपीएस पंप को इनिबिट करते हैं। तो हमारा ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, सोडियम पोटाशियम एटीपीएस पंप को ये इनिबिट करते हैं। सोडियम पोटाशियम एटीपीएस पंप जो है, देखिए सोडियम और पोटाशियम, तो ये क्या करता है, पोटाशियम को तो बाहर ले जाता है और नहीं इसको सोडियम को, सॉरी सोडियम को तो बाहर ले जाता है और जो पोटाशियम है इसको अंदर लेके आता है। तो अब ये इस पंप को इनिबिट कर देंगे तो क्या होगा कि सोडियम तो है सेल के अंदर, इंट्रासेलुलर एक्युमुलेशन हो जाएगा सोडियम का, है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, सोडियम के इंट्रासेलुलर एक्युमुलेशन से क्या होता है, कैल्शियम भी ज़्यादा हो जाता है। तो वो कैल्शियम क्या कराता है, कॉन्ट्रैक्टिलिटी कराता है। तो कार्डियक ग्लाइकोसाइड क्या करते हैं, फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन जो होता है उसको बढ़ाते हैं, उसको क्या बोलते हैं, पॉजिटिव आइनोट्रॉपिक इफेक्ट बोलते हैं। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आते, क्वेश्चन क्या आता है, तो इसका तो हमारा हो गया सोडियम पोटाशियम एटीपीएस पंप को इनहिबिट करते हैं। एक और क्वेश्चन जो कार्डियक ग्लाइकोसाइड का आता है, जैसे डिजॉक्सिन जो है, तो ये क्या करते हैं, पॉजिटिव आइनोट्रॉपिक इफेक्ट होता है और नेगेटिव क्रोनोट्रॉपिक इफेक्ट होता है। मतलब क्या है, फोर्स ऑफ कंट्रैक्शन को तो बढ़ाते हैं लेकिन जो हार्ट रेट होता है उसको कम करते हैं ये, ठीक है। तो पॉजिटिव आइनोट्रॉपिक और नेगेटिव क्रोनोट्रॉपिक इफेक्ट होता है किनका, इनका कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स का। तो ये भी आपको याद रखना है और इसका हमारा ऑप्शन सी याद राइट हो गया। नेक्स्ट है थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, इसमें क्या है, एड्रीनेलिन, जिसको क्या बोलते हैं, एपिनेफ्रिन भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये देखिए एक तो क्वेश्चन ये एंडोजीनस कैटेकोलामिन्स का कई बार पूछते हैं, तो एंडोजीनस कैटेकोलामिन्स में आता है एड्रेनलिन आता है, नोर एड्रेनलिन आता है और डोपामिन आता है, आपको ये भी याद रखना है। तो एड्रेनलिन को क्या बोलते हैं, एपिनेफ्रिन बोलते हैं और नोर एड्रेनलिन को नोर एपिनेफ्रिन बोलते हैं। हाँ, ये तो हो गई एक बात। अभी ऑप्शन देखिए क्या बोल रहा है ये, adrenaline is, option है sympathomimetic agent that cause bronchodilation, sympathomimetic agent that Bronchoconstriction, parasympathomimetic agent that cause bronchodilation या parasympathomimetic agent that cause bronchoconstriction. अभी आप लोग देखिए जो एड्रेनलिन होता है ये एड्रेनर्जिक ड्रग्स में आता है, मतलब सिंपैथेटिक ड्रग्स में आता है। तो हमारे दो ऑप्शन तो कट गए, पैरासिम्पैथोमिमेटिक तो होता ही नहीं, ये क्या था सिंपैथोमिमेटिक होता है। तो आंसर इन दोनों में से एक होगा। तो ये जो क्या कराता है ब्रोंकोडायलेशन कराता है। बीटा टू जो ब्रोंकोडायलेशन जो होता है बीटा टू रिसेप्टर मीडिएटेड होता है, मतलब जो बीटा टू एगोनिस्ट होंगे वो ब्रोंकोडायलेशन कराएंगे, बीटा टू एंटागनिस्ट होंगे वो ब्रोंकोकॉन्स्ट्रिक्शन कराएंगे। तो एड्रेनलिन जो होता है, ठीक है, तो ये क्या कराता है ब्रोंकोडायलेशन कराता है। तो ऑप्शन हमारा ए राइट हो जाएगा। ठीक है, ये सिंपैथोमिमेटिक, ये जो सिंपैथोमिमेटिक है, पैरासिम्पैथोमिमेटिक है, ये जो मैंने इसके ऊपर pharmacology की प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा, उसमें सारा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, पैरासिम्पैथेटिक सारा अच्छे से समझाया हुआ है। ठीक है, कौन सी सिंपैथोमिमेटिक होती है, कौन सी सिंपैथोलिटिक है, पैरासिम्पैथोमिमेटिक, कोलिनर्जिक, एड्रेनर्जिक, सारा अच्छे से एक्सप्लेन करा हुआ है, आप वो वीडियो देख लेना। ओके, नेक्स्ट है question number 14, hydrochlorothiazide diuretic should usually be avoided in patients with. Options देखिए अब आप लोग इसके ऑप्शंस में क्या है, हाइपरटेंशन, हाइपरनेट्रीमिया, हाइपरकैल्सीमिया या अडीमा। देखिए जो हाइड्रोक्लोरोथाइजाइड्स होते हैं उनको अवॉइड करते हैं किस में, ऑप्शन हमारा हो जाएगा हाइपरकैल्सीमिया। देखिए जो थाइजाइड डायरेटिक्स होते हैं ये तो क्या कराते हैं, ये खुद ही हाइपरकैल्सीमिया कराते हैं, मतलब कैल्शियम का लेवल बढ़ा देते हैं, कैल्शियम का एक्सक्रीशन कम कर देते हैं, उससे क्या होता है कैल्शियम का लेवल ब्लड में इंक्रीज हो जाता है। तो ये क्या कराते हैं हाइपरकैल्सीमिया कराते हैं, तो इसलिए इनको हाइपरकैल्सीमिया की कंडीशन में इनको हम अवॉइड करते हैं। हाइपरकैल्सीमिया में लूप डायरेटिक यूज़ करते हैं। लूप डायरेटिक जो हाई सीलिंग डायरेटिक्स आते हैं, जैसे फ्यूरोसिमाइड जिसमें आता है, फ्यूरोसिमाइड आता है, ठीक है, तो ये यूज़ करते हैं हाइपरकैल्सीमिया में, क्योंकि ये क्या करते हैं, ये हाइपोकैल्सीमिया का कोज कराते हैं, मतलब कैल्शियम का एक्सक्रीशन बढ़ाते हैं ये, ठीक है, यूरिन में कैल्शियम का एक्सक्रीशन बढ़ जाता है, इससे क्या होता है ब्लड में कैल्शियम कम हो जाएगा तो हाइपोकैल्सीमिया कराते हैं। तो इसलिए हाइपरकैल्सीमिया की जो कंडीशन होती है उसमें थायजाइड्स को अवॉइड करेंगे और क्या यूज़ करेंगे, लूप डायरेटिक्स को यूज़ करते हैं। ओके, तो ये थायजाइड्स डायरेटिक्स है, जैसे ये हाइपर यूरिसीमिया भी कराते हैं, यूरिक एसिड का लेवल भी बढ़ा देते हैं, तो हाइपर यूरिसीमिया भी में भी इनको अवॉइड करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, फिफ्टीन है, क्वेश्चन है abrupt cessation of which of the following agent can precipitate a hypertensive crisis. Option देखिए हाइड्रोक्लोरोथाइजाइड, लिसिनोप्रिल, डिल्टियाजेम या क्लोनिडीन। ठीक है, तो इसमें कौन सी ड्रग है जिसको सीज करेंगे, एकदम से बंद कर देंगे तो क्या हो जाएगा, हाइपरटेंसिव क्राइसिस प्रेसिपिटेट हो जाएगा। तो इसमें होता है क्लोनिडीन, आंसर आ जाएगा। क्लोनिडीन जो है ये किस में आती है, एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स में हम पढ़ते हैं, जब उसमें सेंट्रल सिंपैथोलिटिक्स पढ़ते हैं ना, एक क्लास आती है सेंट्रल सिंपैथोलिटिक्स, उसमें क्लोनिडीन और मिथाइल डोपा दो ड्रग आती है। ठीक है, तो क्लोनिडीन जो है एकदम से अगर इसकी डोज बंद कर देते हैं तो उससे क्या होता है, हाइपरटेंसिव क्राइसिस प्रेसिपिटेट हो जाएगी। ठीक है, मतलब बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ये सब हो जाता है उसमें। तो इसका आंसर आ जाएगा क्लोनिडीन आ जाएगा, ठीक है। हाइड्रोक्लोरोथाइजाइड तो हो ही गया, थाइजाइड डायरेटिक्स में आता है। लिसिनोप्रिल जो है ये ए सी ई इनिबिटर्स में आता है। प्रिल वाली ड्रग जो होती है सारी किस में आती है, ए सी ई इनिबिटर्स में आती है। ये सारी प्रिल वाली ड्रग्स, कैप्टोप्रिल, लिसिनोप्रिल, ये सारी, ठीक है। तो एक, एक और लाइन याद रखनी होती है हमें क्या, except captopril and lisinopril all A C inhibitors are pro drug, ये भी आपको याद रखना है। कैप्टोप्रिल और लिसिनोप्रिल को छोड़ के सारी की सारी ए सी इनिबिटर्स क्या होती है, प्रो ड्रग होती है। ओके, डिल्टियाजेम क्या है, ये कैल्शियम चैनल ब्लॉकर होता है। नेक्स्ट है सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या है, mechanism of action of streptomycin. तो स्ट्रेप्टोमाइसिन क्या है, एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स में आती है। स्ट्रेप्टोमाइसिन, जेंटामाइसिन, कैनामाइसिन, ये सब क्या होते हैं, एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स में आती है। तो इसका मैकेनिज्म पूछा है। ऑप्शन देखिए, destroy lipoprotein membrane, inhibit conversion of para-aminobenzoic acid to folic acid and folinic acid, bind to thirty S ribosome and thereby inhibit cell protein synthesis, या है bind to fifty S ribosome and inhibit cell protein synthesis. तो जो स्ट्रेप्टोमाइसिन है, एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स क्या करते हैं, बैक्टीरिया की प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करती है। तो हमारे दो ऑप्शन तो कट जाएंगे, इन दोनों में से आंसर होगा। ओके, तो जो स्ट्रेप्टोमाइसिन है ये थर्टी एस राइबोसोम से बाइंड होती है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। क्या करती है, थर्टी एस राइबोसोम से बाइंड होती है और क्या करती है, ओहो सेल वॉल दे रखा है इसमें, नहीं सेल प्रो, ठीक है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट करती है, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, स्ट्रेप्टोमाइसिन क्या करती है, bind to thirty S ribosome and thereby inhibit cell protein synthesis, ठीक है। तो प्रोटीन सिंथेसिस जो होती है उसको इनिबिट करती है ये। तो जैसे इसमें ये अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स भी क्या करती है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट करती है। मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स में हम पढ़ते हैं ना, एरिथ्रोमाइसिन, क्लिंडामाइसिन, ये सब जो मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स होती है वो भी क्या करती है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट करती है। टेट्रासाइक्लिन है, क्लोरमफेनिकोल है, ये भी क्या करती है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट करती है। नेक्स्ट है सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन है crystalline aggregation in kidney is general major adverse effect of. Crystalline aggregation in kidney मतलब किडनी में क्रिस्टल्स का एग्रीगेशन हो रहा है, क्रिस्टल यूरिया हो जाता है इससे, ठीक है। क्रिस्टल यूरिया किसका एडवर्स इफेक्ट होता है, क्विनोलोन, सल्फोनामाइड्स, एम्पिसिलिन या सिफेलेक्सिन। तो सल्फोनामाइड्स का एडवर्स इफेक्ट में आता है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, क्रिस्टल यूरिया होते हैं। जो सल्फोनामाइड्स और जो इसके एसिटाइलेटेड मेटाबोलाइट्स होते हैं वो एसिडिक यूरिन में क्या होते हैं, लेस सोल्यूबल होते हैं। इससे इसकी वजह से क्या होता है, वो प्रेसिपिटेट हो जाते हैं। तो इसी वजह से क्रिस्टल यूरिया, क्रिस्टलाइन एग्रीगेशन हो जाता है किडनी में, ठीक है। तो ये होता है सल्फोनामाइड्स का आंसर हमारा क्या हो गया, सल्फोनामाइड्स हो गया। क्विनोलोन्स जो है, जैसे इसमें सिप्रोफ्लॉक्सासिन वगैरह ड्रग्स आती हैं, ओफ्लोक्सासिन, ये सब क्विनोलोन्स में आते हैं।
ओके, एम्पिसिलिन जो है ये पेनिसिलिन वाली एंटीबायोटिक्स में आती है एम्पिसिलिन, तो इसका एक साइड इफेक्ट तो डायरिया हो जाता है एम्पिसिलिन से। ओके, सिफेलेक्सिन जो है ये फर्स्ट जनरेशन सिफेलोस्पोरिन्स में आती है, मैंने आपको बताया हुआ है, इसका भी वीडियो अपलोड किया हुआ है, ठीक है। सिफेलोस्पोरिन्स का भी, सिफेलोस्पोरिन्स में जो सिफा वाली ड्रग्स होती है ना, सिफेलोथिन, सिफेजोलिन, सिफेलेक्सिन, ये सब होते हैं फर्स्ट जनरेशन सिफेलोस्पोरिन्स में आता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 18, which of the following is prescribed with isoniazid to prevent peripheral neuropathy. Isoniazid देखिए क्या है, पहले तो आपको पता होना चाहिए, ये first line anti tubercular drug में आता है आइसोनियाजिड। ओके, तो आइसोनियाजिड जो है ये क्या कोज करती है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी कोज करती है। तो इस, इसके, इसके लिए क्या देना चाहिए, ऑप्शन देखिए स्ट्रेप्टोमाइसिन, इथेम्ब्यूटोल, पायराजिनामाइड या विटामिन बी सिक्स। देखिए आइसोनियाजिड की पेरिफेरल न्यूरोपैथी को प्रिवेंट करने के लिए विटामिन बी सिक्स देते हैं, इसको बोलते हैं पायरिडोक्सिन भी बोलते हैं। हमारा ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, विटामिन बी सिक्स देते हैं, जिसको क्या बोलते हैं पायरिडोक्सिन। और इसमें जो स्ट्रेप्टोमाइसिन, इथेम्ब्यूटोल, पायराजिनामाइड, ये सब ड्रग क्या है, first line anti tubercular drugs ही दी हुई है। जो अब ऐसे भी क्वेश्चन आता है कौन सी अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक है जो first line anti tubercular drug में आता है, कौन सा है, स्ट्रेप्टोमाइसिन हो जाएगा, है ना। और इथेम्ब्यूटोल का हमने एक साइड इफेक्ट क्या पढ़ा था, ऑप्टिकल न्यूराइटिस पढ़ा था ना अभी प्रीवियस वीडियोस में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19 है, which of the following is mechanism of action of zidovudine. ये जिडोव्यूडिन का भाई मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इसमें पूछा है, तो ये आपको बताना है जिडोव्यूडिन का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होता है। जिडोव्यूडिन सबसे आपको पहले आपको पता होना चाहिए किस में आती है, एंटीवायरल ड्रग्स में पढ़ते हैं हम जिडोव्यूडिन को, ठीक है। एंटीवायरल ड्रग्स जो होती है उसमें आता है जिडोव्यूडिन आता है। और ये क्या होता है, ऑप्शन देखिए, inhibition of free extra cellular virus, DNA polymerase inhibitor inhibition या रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर या पोस्ट ट्रांसलेशनल इवेंट इनहिबिशन। तो ये क्या करता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को इनहिबिट करता है, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट, ठीक है। तो जो ये एंटीवायरल ड्रग पढ़ते हैं तो उसमें एक आता है न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर आता है, एक आता है non nucleoside reverse transcriptase inhibitor आता है। तो न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर्स में हम पढ़ते हैं जिडोवुडिन आता है, डाइडानोसिन आता है, जेलसिटाबिन, स्टेवुडिन आता है, लेमिवुडिन आता है, एबेकावीर आता है। ये सब ड्रग आती है न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर में। और जो non nucleoside reverse transcriptase inhibitor है इसको हम एंड से याद रखते हैं, ई एन डी, ठीक है। इसमें आती है नेविरापिन, इफाविरेंज और डिलाविडिन, ये तीन ड्रग्स आती है non nucleoside reverse transcriptase inhibitor में। तो जिडोवुडिन का हमारा हो गया रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को इनहिबिट करता है। और एक और क्वेश्चन आया था एक बार pharmacist exam में ही कि जिडोवुडिन का साइड इफेक्ट पूछा हुआ था, ठीक है। तो न्यूट्रोपीनिया होता है, याद रखना है आपको, ओके, न्यूट्रोपीनिया होता है इसका साइड इफेक्ट में, ये क्वेश्चन आया हुआ है।
Question number twenty and the last question है ये। क्वेश्चन है which of the following is drug of choice for treatment of febrile convulsions. Febrile convulsions मतलब फीवर में जो कन्वल्शंस आते हैं ना, पाँच साल से कम जो एज के जो बच्चे होते हैं ना, उनको फीवर्स में जो कन्वल्शंस आते हैं उसको बोलते हैं फेब्राइल कन्वल्शंस। तो इसमें ड्रग ऑफ चॉइस होती है, क्या होती है ऑप्शन देखिए, फेनिटोइन, डायज़ेपाम, क्लोजापिन है, डोमपेरिडोन। देखिए तो इसमें क्या देते हैं, इसमें देते हैं रेक्टल डायज़ेपाम देते हैं। ओके, रेक्टल डायज़ेपाम जो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा डायज़ेपाम, तो इसका आंसर हो जाएगा। और जो इसमें फेनिटोइन है ये भी एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है, तो ये हाइडेंटोइन डेरिवेटिव होता है फेनिटोइन। और फेनिटोइन के जो साइड इफेक्ट है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, गम हाइपरट्रोफी, हाइपरप्लासिया होता है, ऑस्टियो मलेशिया होता है, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, ये मेगालोब्लास्टिक एनीमिया भी कोज करा देती है ये, हाइपरग्लाइसीमिया बता दिया, ठीक है, गम हाइपरट्रोफी और हर्सुटिज्म होता है, इसके साइड इफेक्ट में आते हैं किसके, फेनिटोइन के, इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके साइड इफेक्ट अच्छे से पढ़ लेना आप लोग, ठीक है। और क्लोजापिन जो है ये किसमें आती है, एटिपिकल एंटीसाइकोटिक्स जो ड्रग्स होती है ना, एटिपिकल एंटीसाइकोटिक्स उसमें आती है क्लोजापिन, ठीक है। एटिपिकल एंटीसाइकोटिक्स में पहली ड्रग क्या है, क्लोजापिन, उसमें क्लोजापिन आती है। और कौन सी आती है, ओलंजापिन आती है, रिस्पेरिडोन आती है, जिप्रासिडोन, एरिपिप्राजोल, ये सब किस में आती है, एटिपिकल एंटी साइकोटिक्स में आती है। डोमपेरिडोन है, ये एंटी एमेटिक ड्रग होती है, ओके। तो इसमें हमने ये ट्वेंटी क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए विद डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ हमने डिस्कस किए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी उसे लाइक करना। अब एक क्वेश्चन, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन देखिए, naturally occurring carminative is, option है एसाफोटिडा, वत्सका, अशोका, एसाफोटिडा, अशोका, अर्जुना या अगार, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस टाइप के ही MCQs जो pharmacist exams, GPAT, NIPER, drug inspector सभी के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। ये MCQs जो हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं, तो अगर आप किसी भी pharmacist एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर नाइपर की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए ये MCQs इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.